नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका job news Adda YouTube channel में। दोस्तों एक बार फिर से हाजिर है एक लेटेस्ट वैकेंसी डिटेल के साथ। तो दोस्तों ये वैकेंसी जो है ये अनाउंस किया बिहार ने। बिहार का जो revenue and land reform department है उन्होंने यहाँ पे गाइज बम्पर वैकेंसियों का अनाउंस कर दिया है। तो गाइज इन्होंने टोटल जो वैकेंसी अनाउंस की है वो छह हज़ार आठ सौ पचहत्तर है। इन वैकेंसियों का अनाउंस जो है वो पाँच मार्च दो हज़ार उन्नीस यानी कि आज ही हुआ है गाइज, और बहुत जल्द गाइज इनके फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप अगर इसके लिए एलिजिबल है तो जरूर अप्लाई करिए गाइज, बहुत अच्छी पोस्टें ये निकली हैं। तो चलिए गाइज फटाफट से देख लेते हैं इसकी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। साथ ही गाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारे पीडीएफ लिंक मिल जाएंगे, आप जो चाहे वो डाउनलोड कर सकते हो और वैकेंसी पे अप्लाई कर सकते हो। तो गाइज सबसे पहले अगर हम बात करें इसके इंपॉर्टेंट डेट की, तो जो फॉर्म है आपके वो अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएंगे ग्यारह मार्च से और उनकी क्लोजिंग डेट जो है गाइज वो रहेगी एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस। तो गाइज इसके बाद हम अगर एज की बात करें तो सीरियल नंबर वन से लेकर के टू तक जो पोस्टें हैं उनकी मिनिमम एज अठारह ईयर होनी चाहिए और इसके बाद सीरियल नंबर थ्री से लेकर के फाइव तक की जो पोस्टें हैं उनके लिए मिनिमम एज आपकी इक्कीस ईयर होनी जरूरी है। तो चलिए गाइज अब मैक्सिमम एज की बात भी कर लेते हैं। जो जनरल कैटेगरी के मेल रहेंगे उनकी मैक्सिमम एज गाइज यहाँ पे सैंतीस ईयर हो सकती है और मैक्सिमम एज हो सकती है गाइज जनरल की फीमेल की चालीस ईयर प्लस ओबीसी की मेल और फीमेल दोनों की एज यहाँ पे चालीस ईयर मैक्सिमम हो सकती है। गाइज एससी एसटी की मैक्सिमम एज की बात करें तो बयालीस ईयर तक उनकी मैक्सिमम एज हो सकती है। गाइज बाकी की जो इन्फॉर्मेशन आप एज के बारे में, छूट के बारे में देखना चाहो तो पीडीएफ से देख लीजिएगा, पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो गाइज ये तो थी एज की बात। अब देख लेते हैं इनकी क्वालिफिकेशन प्लस जितनी भी वैकेंसियां निकली हुई है उन सभी की डिटेल। तो गाइज सीरियल नंबर वन की जो पोस्ट है वो है Special Survey Amin, ठीक है गाइज चार हज़ार नौ सौ पचास इसमें पोस्टें निकली हुई है। इसके लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन है गाइज वो डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग का। सीरियल नंबर टू की जो पोस्ट है गाइज अमीन की निकली हुई है, पाँच सौ पचास पोस्ट है। इसके लिए आपकी आईटीआई क्लियर होनी चाहिए, डिग्री होनी चाहिए अमीन की। सीरियल नंबर थ्री की पोस्ट की बात करें गाइज तो Special Survey Kanoongo की ये पोस्ट निकली हुई है, पाँच सौ पचास पोस्ट है गाइज। इसके लिए आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग का। चौथे नंबर की पोस्ट की गाइज बात करें तो Special Survey Clerk की पाँच सौ पचास पोस्ट निकली हुई है, इसके लिए आपके पास डिग्री होनी चाहिए। पांचवें नंबर की पोस्ट की बात करें गाइज तो special survey assistant settlement officer तो दो सौ पचहत्तर इसकी पोस्टें निकली हुई गाइज, इसके लिए आपके पास डिग्री होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग की। तो गाइज बिहार के अंदर बहुत ही अच्छी पोस्टें ये निकली हैं, अगर आपके पास ये एलिजिबिलिटी है तो आप इसके लिए जरूर अप्लाई करिए। तो गाइज इसके साथ ही मैं आपको एक आध की पीडीएफ भी दिखा दूंगा। इस सभी की पीडीएफ यहाँ पे आपको चेक कराना पॉसिबल नहीं क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको एक वैकेंसी की पीडीएफ चेक करा दूँ। ये पीडीएफ जो है गाइज ये है सर्वेक्षण अमीन की, जिसके कुल पद यहाँ पे निकले हुए हैं चार हजार नौ सौ पचास। तो गाइज ये आपकी वैकेंसी का डिवाइडेशन अनुसूचित जाति की है सात सौ बानवे, अनुसूचित जनजाति की है पचास, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की है गाइज आठ सौ इक्यानवे, पिछड़ा वर्ग की है पाँच सौ चौरानवे और पिछड़े वर्गों की महिलाओं की गाइज यहाँ एक्स्ट्रा एक सौ अड़तालीस पोस्ट निकली हुई है। तो गाइज इनका आप फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो गाइज आपको यहाँ पे विभिन्न श्रेणियों में आरक्षण भी मिलेगा। इसके बाद गाइज बात करें आपकी सैलरी की, तो जो विशेष सर्वेक्षण अमीन है उसकी सैलरी रहेगी इकतीस हजार रुपये। गाइज यहाँ पे एक बात का ध्यान रखिए कि आपको चार हजार रुपये प्रति माह अपने लैपटॉप के लिए, इंटरनेट के खर्चे के लिए बारह महीने दिए जाएंगे और उसके बाद में गाइज पर मंथ आपको सिर्फ चार सौ रुपये दिए जाएंगे। काफ़ी अच्छी सैलरी गाइज यहाँ पे है और व्यवस्था भी काफ़ी अच्छी आपको यहाँ पे दी जा रही है। तो गाइज ये है आपकी एज की डिटेल, फिर से देखना चाहो तो देख सकते हो। न्यूनतम आपकी अठारह ईयर एज होनी चाहिए, अधिकतम एज जो है गाइज अलग अलग है, जो मैंने आपको पहले भी बताई थी। एक बार फिर से अगर आप चेक करना चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और चेक कर लीजिए। इसके बाद बात आती है गाइज चयन प्रक्रिया की। तो गाइज यहाँ पे ना तो आपका इंटरव्यू होगा, ना तो आपका यहाँ पे कोई रिटन एग्जाम होगा गाइज, कुछ नहीं होगा। आपकी जो टेंथ में परसेंट है प्लस जो आपके I T I के अंदर परसेंट है उन्हीं के बेस पे गाइज यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। और गाइज किस प्रकार से आपको अपने परसेंटेज, ये यहाँ पे स्पष्ट लिखा हुआ है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आराम से इसे पढ़ लीजिए, समझ लीजिए, तभी आपको ये समझ में आएगा। इसके बाद गाइज वेबसाइट दी गई, आप इस पे जाकर के विजिट कर सकते हो। तो गाइज ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहता तो आप हमें कमेंट करिए या फिर पी डी एफ से गाइज आप अपने डाउट क्लियर कर लीजिए। गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।